सर्दियों के मौसम में दो तीन महीने ही कच्ची हल्दी आती है और कच्ची हल्दी सेहत के लिए बहुत ही अच्छी होती है तो हमें वो खानी ही चाहिए। लेकिन उसका टेस्ट सबको पसंद नहीं होता है। लेकिन आज हम बनाएँगे kachi haldi ki sabji और वो टेस्ट में बहुत ही बढ़िया होती है और सबको बहुत ही पसंद आएगी। तो चलिए फटाफट से रेसिपी स्टार्ट करते हैं। आज की ये रेसिपी मैं नहीं बना रही हूँ, मेरे हस्बैंड बना रहे हैं, क्योंकि ये वाली सब्ज़ी वो बहुत ही बढ़िया बनाते हैं। तो आज वो ही बनाएँगे। तो यहाँ पे हमने लिया है घी तो यहाँ पे घी हमने 150 ग्राम लिया है और हल्दी भी हमने 150 ग्राम ली है। हल्दी को पहले अच्छे से धो के उसका छिलका निकाल के कद्दूकस कर लेना है और घी गर्म होते ही उसके अंदर ये हल्दी हम ऐड कर लेंगे और उसे लो टू मीडियम फ्लेम पे हमें फ्राई कर लेना है। यहाँ पे हम जितनी हल्दी लेंगे उतना ही घी लेंगे क्योंकि उससे इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। तो तकरीबन तीन से चार मिनट हुए हैं और ये हमारी हल्दी अच्छे से फ्राई हो गई है। तो इसे हम निकाल लेंगे कटोरी में। और अब इसके अंदर ऐड करेंगे अदरक मिर्च का पेस्ट और उसे भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। यहाँ पे फ्लेम को हमें लो टू मीडियम ही रखना है, हाई नहीं रखेंगे ज़्यादा वरना ये सब जल जाएगा। एक दो मिनट में अदरक मिर्च अच्छे से फ्राई हो जाएगी, फिर इसके अंदर ऐड करेंगे प्याज। तो यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ की प्याज ली है और इसे अच्छे से एकदम बारीक चॉप कर लिया है। कटोरी में नापे तो एक कप जितनी प्याज होगी और इसको ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसे भी हम पकने देंगे। चार से पाँच मिनट में हमारे प्याज भी अच्छे से फ्राई हो जाएँगे और अब इसके अंदर ऐड करेंगे हरा लहसुन। तो हरा लहसुन यहाँ पे मैंने एक कटोरी जितना लिया है, उसे भी हमने बारीक चॉप करके लिया है और उसे भी अच्छे से मिक्स कर लेना है और उसे भी हम फ्राई होने देंगे तीन से चार मिनट। लहसुन अच्छे से फ्राई हो जाए, फिर इसके अंदर ऐड करेंगे टमाटर। तो टमाटर यहाँ पे मैंने प्योरे नहीं लिया है, उसे मैंने क्रश कर लिया है चॉपर में और मैंने एक कटोरी जितना टमाटर का जो क्रश है वो लिया है और उसे भी अच्छे से मिक्स कर लिया है। उसे भी हम पकने देंगे तीन चार मिनट और अब इसके अंदर ऐड कर देंगे ये फ्राई की हुई हल्दी जो हमने पहले से ही फ्राई करके रखी थी, वो इसके अंदर ऐड कर लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब यहाँ पे हम फ्लेम को एकदम लो कर देंगे क्योंकि सारी सब्जियाँ हमारी पक चुकी हैं और साइड पे आप देख सकते हो कि मैंने बाजरे की रोटी बनाना स्टार्ट कर दिया है क्योंकि हमारी सब्ज़ी ऑलमोस्ट रेडी होने को आई है। और अब इसके अंदर मसाले कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने लाल मिर्च पाउडर ली है एक चम्मच जितनी। अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद है तो आप ज़्यादा भी ऐड कर सकते हो। और अब इसके अंदर ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट और गरम मसाला। तो गरम मसाला भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हो। यहाँ पे हमें बेसिक मसाले ही चाहिए, गरम मसाला, मिर्च और नमक। और हल्दी तो ऑलरेडी है इसके अंदर, तो हल्दी डालने की ज़रूरत नहीं है। और अब इसके अंदर ऐड की है मेथी की भाजी और इसको धो के इसको चॉप करके लिया है और इसके अंदर ऐड की है हाफ कप जितनी मेथी की भाजी और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है।
और इसे लो फ्लेम पे हम छोड़ देंगे दो से तीन मिनट के लिए। और ये देखिए सारा घी बाहर आ जाएगा। जितना इसके अंदर हमने ऐड किया था वो सारा घी बाहर आ गया है। और इसको आप टेस्ट कर लेंगे कि नमक मिर्च कुछ कम ज़्यादा है कि नहीं। अगर आपको कुछ कम लगे तो अभी आप उसे ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पे हमारा ये जो सब्ज़ी है एकदम परफेक्ट बनी है, कुछ भी कम ज़्यादा नहीं है। और बाजू में मेरे जो बाजरे की रोटी है वो भी ऑलमोस्ट तैयार होने को आई है। और अब इसके अंदर ऐड किया है दही। तो दही यहाँ पे हाफ कप लिया है। दही बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए, मीडियम खट्टा होगा तो चलेगा। और अब दही ऐड करने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो लीजिए हमारी ये kachi haldi ki sabzi एकदम रेडी है। टेस्ट में बहुत ही बढ़िया लगती है और अभी भी ठंडियों में सर्दियों में आप इसे खाएंगे तो आपको बहुत ही मज़े आने वाले हैं। ये सब्ज़ी टेस्ट के साथ हेल्दी भी है। इसके अंदर हमने तेल का यूज़ नहीं किया है, घी का यूज़ किया है, तो घी तेल से थोड़ा सा हेल्दी होता है। तो ये सब्ज़ी बहुत ही हेल्दी और टेस्टी है, घर पे एक बार ज़रूर ट्राई करना। ये सब्ज़ी को हम एक दो मिनट एकदम लो फ्लेम पे पकने देंगे, क्योंकि जितना भी घी है सब बाहर आ जाएगा और ये सब्ज़ी हमारी है वो एकदम परफेक्ट बन के रेडी हो जाएगी। तो ये देखिए हमारी सब्ज़ी भी ऑलमोस्ट रेडी है। तो गैस की फ्लेम मैंने ऑफ कर दी है और ये हमारे बाजरे की रोटी भी रेडी है। बाजरे की रोटी के ऊपर थोड़ा सा घी लगाएंगे, क्योंकि कभी भी सूखी रोटी नहीं खानी चाहिए, ऊपर थोड़ा सा घी तो लगाना ही चाहिए। तो ये देखिए हमारे बाजरे की रोटी एकदम रेडी है। तो इसे हम सर्व कर लेते हैं। तो आपको आज की ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। तो लीजिए इसे मैंने सर्व कर लिया है, कटोरी में निकाल लिया है और अब इसे रख देंगे प्लेट में। તો લીલી હળદરનું શાક અને બાજરીનો રોટલો રેડી છે। તૂટી પડો। <laughs> ओके, तो आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए एंड चैनल पर नए तो सब्सक्राइब। मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।